हलो एंट इस वीडियो में बात करेंगे बिहार में teacher recruitment पे blind federation वाले case के बारे में क्या है उसका अभीक आपडेट क्या कल सुनवाई होने जा रही है और तमाम दूसरे पहलू जो कि उस case से related हैं बिहार में teacher recruitment से related है उन सभी मुद्दों पर बात होगी तो अभी आपके सामने एक ट्वीट के रिप्लाई में कुछ लिखा है आप में से ज्यादा तर लोग जो के एक्टिव हैं स्टीटी को ले करके उनकी नजर आल्रेडी इस ट्वीट पर गई होगी क्योंकि यह पुराना ट्वीट है लेकिन इसको अगर ब्लाइंड फेडरेशन वाले केस की बात कर रहे है तो इसको इंक्लूड करना जरूरी था तो यहां पर इन्होंने लिखा है कि 1955 पॉजिशन पर है यह वाला केस 5 अपरेल को सुना जाएगा यह सारी बाते इन्होंने लिखा हुआ है यह भी कह रहे हैं कि अपनी तरफ से भी कोशिश कर रहे हैं यह सारी बाते अभी के टाइम पे कंडिशन ये हो गया है कि पटना हाई कोड की वेबसाइट से ज्यादा ट्रैफिक इनके ट्विटर प्रोफाइल पर जाता होगा क्योंके इन्होंने काफी लोगों को रिपलाई किया है अब चूंके कईों को रिपलाई कर दिया इसलिए बहुत सारे और लोग भी इनको टैक करते रहते हैं तो खेरे निहाओ इन्होंने यही बात कही है कि 1955 पोजिशन पर है और अभी हम लोग काउज लिस्ट पर जाएंगे और देखेंगे कि वहाँ पर क्या हाल है क्या केस लिस्टिंग हुआ है क्योंके 5 अपरिल का काउज लिस्ट हाई कोड की वेबसाइट पर आ चुका है कल ज कि पहले भी वीडियो क्रीयक कर टुका हूं कोई पहली बढ़ नहीं है यह इन्होंने मल्टीपल केस किया है अगर टीचरेक्रूटमेंट की पूरे प्रसेस देखें चथा फेस वाला हो यह फिर प्राइमरे टीचरेर क्र्वीडमेंट हो इन्होंने । इस ज्यादा estou् hr यह बात मैंने पहले भी बताया था नेशनल फेडरेशन और ब्लाइंड करके जो यह आप देख रहें इनके पैन इंडिया प्रेजेंस है इवन जो बिहार के छोड़े छोड़े डिस्ट्रिक्स हैं वहाँ भी इनकी प्रेजेंस है क्योंकि अगर आप देखें जो प्रेटिशन जैसे कि यह वाला केस है यह आप देखें एक और केस है इनका एक क्यानवे उनीस करके जहां तक मुझे याद आता है नंबर इस इनका डॉक्कुमेंट अगर आप देखेंगे तो एक चीज़ में पाएंगे कि इनका सुनवाई जो पीछे हुआ है जितने बीडेट्स पर सुनने वाले हैं उन सभी की लिस्ट है आप भी चाहें तो हाई कोड की वेब साइट से जाकर कि इसको वेरिफाई कर सकते हैं जो केस नंबर उन्चास पच्छतर है या जो ब्लाइन्ट फेडरेशन का कोई भी केस कल के डेट में लिस्टिंग में नहीं है मैं फिर से रिपीट करता हूँ कि अगर आप हाई कोड की वेब साइट में जाएं चीफ जस्टिस संजेक रोल की जो काउज लिस्ट है उसको आप निकालें पाच अपरिल का आप कोई और जजज सुन रहे होंगे तो उनका मैं नहीं कह सकता हूँ या कुछ और मामला कुछ complicated होगा तो उसमें मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ क्योंकि जो कानून के जानकार है वो इन बारुकियों को समझते हैं लेकिन पीछे चूंकि इनके केस को संजेक रोल ने सुना है चीफ जस्टिस ने खुद सुना है और चीफ जस्टिस की कल की काउज लिस्ट में अगर आप देखें पांच अप्रिल की जो कि आपके स्कीन पर अभी दिख रही है तो ब्लाइन फेडरेशन का कोई भी केस यहां पर लिस्टेट नहीं है और कुल केतने केस हैं वह मैं आपको दिखाता हूं कि इसको अगर आप पूरा स्क्रॉल करेंगे 295 नंबर से सुनवाई होने का कितना चांस है जो भी लोग रेगुलर्ली स्टीट को फॉलो कर रहे हैं इसके केसे से जुड़े हुए हैं वो इस बात को समझते हैं कि अगर कोई भी केस किसी काउज लिस्ट में 155 नंबर पर है तो उसकी सुनवाई हो सकती है कि नहीं हो सकती बाखिक कल क्या होगा ये कल पता लगेगा कल भी इस पर नजर बना के रखेंगे क्योंकि अभी तो कुछ नहीं दिख रहा है हाई कोड की वेब साइट में इस केस को लेकर के लेकिन हो सकता है कहीं कोई और जजज भी इसको सुन रहे हैं हो या कुछ मामला इसमें कॉम्प्ल करेंगे पर अभी के लिए बस यही सारी बाते थीं कि अगर आप देखें तो कहीं का दिखता नहीं है अभी के लिए बस यही सारी बाते थीं आगे जब भी अप्डेट आई कोई भी ऐसा केस जो टीचर रिक्रूट्मेंट को एफेक्ट कर रहा है तो उसको कोशिश करेंगे कवर करने का अभी के लिए इतना ही आगे स्टीटी से जड़े कोई खबर आई कोई भी अप्डेट आई तो अप्डेट करेंगे जल्दी जल्दी थैंक यूँ